हलो प्रेंस मैं हूँ पूनम स्वागत करती हूँ आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूटूब चैनल एक्जाम पॉइंट में एक नए वीडियो के साथ एक नए अपडेट के साथ तो प्रेंस आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जितने भी लोगों ने अप सियाई हरयाडा वाचमैन की तीन सो अलसी पतों के लिए जो है प्रेंस एक्जाम दिया हुआ है तो फ्रिंस यह वीडियो इसी Topic पे होने वाली है तो आप सभी लोग जो है इस वीडियो के अंतक बने रहें और इस वीडियो को कहीं भी Skip ना करें और अगर वीडियो पसंद आये तो वीडियो को Like और Share जरूर करें और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहा है तो चैनल को सुस्क्राइब जरूर करें तो आईए प्रिंस अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो प्रिंस अब बात करते हैं कि जितने भी लोगों ने अपसी आई हर्याडा वाचमैन के 380 पदों के लिए आविदन किया हुआ है उनका जो है प्रिंस अंसर की कपता काईगी जैसा कि प्रिंस आप सभी लोग को पता होगा कि आपकी अपसी आई हर्याडा वाचमैन का जो एक्जाम हुआ था तो प्रिंस 3 जुलाई को हुआ था और लगबग आप सभी के एक्जाम को हुए 15 से 20 दिन होने वाले हैं और आप सभी की जो है प्रिंस अभी तक जो है एंसर की नहीं आई है तो काफी सारे लोग जो है प्रिंस काफी टाइम से इंतजार कर रहे हैं तो अब बात करते हैं कि आप सभी की जो है एंसर की कप तक आएगी और आपका रिजल्ट जो है वो कप तक आएगा और इस बार कटाफ कितनी जाने वाली है तो अब बात करते हैं कि आप सभी की जो है एंसर की कप तक आएगी फिलाल आप सभी के एकजाम को पंड़क कराएं प्रिंस जो है 17 से लगबग 20 दिन हो चुके हैं लेकिन अभी तक जो है आपकी फाइनल एंसर की नहीं आई है और आप सभी लोग जो है काफी टाइम से वेट कर रहे हैं कि आप सभी की जो है एंसर की कप तक आएगी तो प्रिंस आप सभी की एंसर की जो है प्रिंस वो 25 जुलाई तक आजाएगी कनफार्म है याप सियाई की तरफ से बहुत ही जो है बड़ी अपडेट सामने आई हुई है कि आप सभी की एंसर की जो है वो 25 जुलाई तक जारी कर दिया जाएगा और अब बात करते हैं कि आप सभी का प्रिंस रिजल्ड कब तक आएगा कि जितने भी लोगों ने अपसियाई के लिए आवेडन किया हुआ 380 पदों के लिए उनका प्रिंस रिजल्ड कब आएगा तो प्रिंस उनके एंसर की के लगबग 25 से लेकर 27 के बीच में जो है उनकी प्रिंस एंसर की आजाएगी और उसी के जश्ट बाद ही लगबग जु जो है फर्स्ट वीक में जुलाई के लास्ट वीक से लेकर कि अगस्त के फर्स्ट वीक में ही आप सभी के रिजल्ड को जो है उसको भी प्रवाइड कर दिया जाएगा और तभी जो है आप सभी की फाइनल कटाफ भी उसको भी जारी कर दिया जाएगा कि आप सभी का जो है क कितना जाएगा ये उनकी जो है कि final list पयार की जाएगी जिसमें उनके answer उसके cut-off की जो है फ्रेंस दिखाया जाएगा कि general OBC अत्वा SCST या EWS के लिए finally जो है इस बार cut-off कितना जाने वाला है और उसके बाद जो है प्रेंस आप सभी की जो है joining भी अगस्त के last week तक ही आप सभी लोग के लगभग दो महीने लगने वाले है यानि दो डेर से दो मन्त तो लगी जाएंगे इसके अलावा भी इससे जादा आप सभी के जो है time नहीं लगने वाले है यानि कि पूरे के पूरे फ्रेंस आप सभी के जो है दो मन्त आप सभी को लगने वाले हैं आप सभी की जो प्रक्रिय इसको complete तरीके से करवा दिया जाएगा और आप सभी कि finally joining भी करा ली जाएगी तो यहाँ पे आप सभी locally बहुत ही बड़ी एक update सामने आ चुकी है कि आप सभी कि answer की प्रिंस वो 25 जुलाई तक जारी कर दी जाएगी और आप सभी लोग यहाँ पे देख पाएगे कि मैंने यहाँ पे FCI की official website को open किया हुआ है और आप सभी कि जब भी answer की आनी होगी तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से आपके link को जो है यहाँ पे provide कर दिया जाएगा और आप सभी लोग जो है इस link पर click करके आप लोग जो है अपने answer की को देख पाएंगे और यहाँ मिलान कर पाएंगे की आप सभी की finally कितने question सही हुए या फिर कितने गलत और आप सभी लोग जो है इस आधार पर अनुमान लगास पाएंगे कि आप सभी की जो है final selection इस बार हो पाएंगे या आप सभी को जो है फ्रेंस new vacancy का weight करना चाहिए जैसा कि फ्रेंस आप सभी लोग के लिए जो है झाल झाल